नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SHARENOMICS में। और जैसा कि थंबनेल देख के आपने समझ लिया होगा कि आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आज हम बात करने वाले हैं intraday open high open low candle formation के बारे में। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि रेड वाली कैंडल का जो ओपनिंग प्राइस और हाई प्राइस है वो सेम है और ग्रीन वाली कैंडल का ओपनिंग प्राइस और लो प्राइस सेम है। हम इस video में ये जानेंगे कि ओपन हाई जब बनता है तो क्या करना चाहिए, ओपन लो बनता है तो क्या करना चाहिए, ये बनता कब है, बनता क्यों है और इस बिहाफ पे हमें क्या डिसीजन लेना चाहिए। आगे अगर आप एक एक्सपीरियंस ट्रेडर हैं तो आप जानते होंगे ओपन हाई ओपन लो का कैंडल का लॉजिक क्या है। अगर आप बिगिनर हैं या फिर नए ट्रेडर हैं तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिए और जानना जरूरी है कि इसका हमें क्या मतलब निकालना चाहिए और इस बिहाफ पे एक आप इंट्राडे में सक्सेसफुल ट्रेड ले सकते हैं। तो देखेंगे जब भी ओपन और हाई सेम बने तो हम क्या करेंगे, शॉर्ट करेंगे, क्योंकि ओपन हाई अगर सेम बन रहा है तो उस दिन वो पर्टिकुलर स्टॉक या फिर इंडेक्स उस हाई के ऊपर नहीं निकलेगा, उसके नीचे ही रहेगा। और जिस दिन ओपन लो सेम बने तो आप क्या करेंगे, बाय करेंगे, क्योंकि वो पर्टिकुलर स्टॉक या फिर इंडेक्स उसके ऊपर ही रहेगा, अपने लो के ऊपर ही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि टाइम, कितने टाइम बाद हम ये समझें कि ओपन हाई ओपन लो बन चुका है, कितने टाइम के बाद। तो इसका आंसर ये है कि आप आधे घंटे के बाद या एक घंटे की कैंडल क्लोजिंग के बाद आप समझ जाएंगे कि ओपन हाई या ओपन लो कैंडल फॉर्म हो चुकी है। अगला क्वेश्चन है कि ये बनता कब है, ऐसी कंडीशन कब आती है। तो इसका आंसर ये हो कि जब भी स्मार्ट मनी या स्ट्रॉन्ग हैंड किसी भी स्टॉक या इंडेक्स को एक डायरेक्शन में ले जाना चाहेगी तो उस केस में कैंडल का ओपन हाई या ओपन लो बनता है। जैसे मान लेते हैं कि आज स्मार्ट मनी चाहती है कि आज हम निफ्टी को नीचे ही रखेंगे, तो उस दिन ओपन हाई सेम रहेगा और हमारी निफ्टी कंटिन्यू उस दिन नीचे ही रहेगी। या मान लेते हैं कि स्मार्ट मनी चाहता है कि आज हम बैंक निफ्टी को ऊपर ही रखेंगे, तो उस दिन ओपन लो सेम होगा और बैंक निफ्टी कंटिन्यू ऊपर ही रहेगी। अब आगे हम जानेंगे चार्ट पे कि ये दिखती कैसे है और हम इसको कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि ऐसा कुछ भी फिक्स नहीं है कि कैंडल हमेशा ओपनिंग पे ही फॉर्म होगी, ये बीच में भी बन सकती है। तो चलिए हम चार्ट पे देखते हैं। ये बैंक निफ्टी का चार्ट है जिसमें आप देखेंगे ये वाली कैंडल देखिए आप, जिसका ओपन हाई सेम है और उस दिन ये स्टॉक, ये बैंक निफ्टी नीचे ही रही है।
सेम आप देखेंगे बैंक निफ्टी का ओपन लो सेम है और उस दिन बैंक निफ्टी ऊपर ही रही है। अब एक चीज आप नोटिस कीजिए, 10-20 पैसे या 1-2 रुपए इसके लिए कोई मायने नहीं रखता। अगर 10-20 पैसे का फर्क हो या 1-2 रुपए का फर्क हो तो भी ये open high open low same माना जाएगा। आगे देखते हैं हम निफ्टी में, और मैं आपको वो कैंडल भी दिखाऊंगा जिसमें कि इसके अपोजिट रहा है। आप निफ्टी में देखिए open high same है और स्टॉक पूरे दिन नीचे ही रहा है। ये वाली कंडीशन देखिए जिसकी मैं बात कर रहा हूं, जो रेयर होता है कभी, open high same है बट स्टॉक ऊपर गया है। तो ऐसी कंडीशन कभी कभी बनती है, रेयर बनती है, यानी 90% हमेशा चांस होता है कि अगर open high same है तो स्टॉक नीचे रहेगा और ओपन लो सेम है तो स्टॉक ऊपर रहेगा, बट कभी कभी ये रेयर चांस हो जाता है। दूसरा आप ये समझ लें कि ये बीच में कहीं भी बन जाता है, जरूरी नहीं कि ओपनिंग कैंडल भी बने, बीच में कभी भी बन सकता है। उम्मीद है कि आपको ये open high open low का लॉजिक समझ आया होगा और आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर शेयर करें। मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो डालता रहूंगा। Thank you.